दो दो साल पुरानी बातें और ये सब ट्वीट्स जो कर रहे हैं। और उस दिन मैंने और भी किसी को देखा, दो साल पुरानी कुछ बात कह रहे थे, अपने अपनी ओपिनियन दे रहे थे Scout के बारे में। उनसे एक बार ही बोलना कि goldy bhai और थग के साथ जो एक हिसाब है उसके बारे में किस दिन स्ट्रीम पे बात करूं मैं। उसमें Scout भी था इन्वॉल्व, बट उसको तो रियलाइज़ हुआ। तो उनको जो कल बहुत भाषण दे रहे थे, उनका उनका जो थग के साथ अकाउंट है, एक बार पूछना कि क्या हुआ था, वो बता देंगे आपको स्ट्रीम पे। अगर असली नहीं बताए तो मैं बता दूंगा क्या हुआ था। वो नॉन रेलेवेंट लोगों के बारे में बात ही नहीं करता, उसका कोई रेलेवेंस ही नहीं है। मैक्स मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा, लफड़ा हो रहा है इन लोगों के बीच में, ghatak भाई Scout neyoo, ये बीच में अपनी पता नहीं कौन सी दाल गरम करने आया है, दो साल पुराना ट्वीट मार रहा है। अबे दो साल से किसी ने तुझे रोका था क्या बोलने से? बोल दे, आज लाइव जाके बोल दे। अब ये Scout इसी, मैंने बोला Scout तेरे को जेल करा दे, वो बोल रहे थे ना जेल, तेरे को जेल जाने दे, जेल जाएगा उसके बाद क्या होगा, उसके बाद मैं बेल करा दूंगा उसकी। कोई मर्डर उसने किया नहीं, कोई ऐसा काम किया नहीं कि उसको नॉन बेलेबल जो है लाइफ लॉन्ग इम्प्रिजनमेंट मिलेगी। जो उसने दो साल पहले किया और जितने बोलते हैं उसको जेल करा दो। मैं कह रहा हूं आज करा दो Scout को जेल, उसको Scout को जेल जेल करा दो, दो दिन तीन दिन के अंदर उसको बेल करा के मैं उसको बाहर ले आऊंगा। फिर उसके बाद क्या होगा, फिर तुम्हारे सारे कांड सामने आएंगे और तुम्हारा तो कुछ बचने का रह, रहेगा भी नहीं। तुम जेल कराओगे ना, तुम करा दो जेल, दो दिन नहीं तो तीसरे दिन मैं उसको बाहर निकलवाऊंगा, मेरी जिम्मेदारी है। ऑडियंस उसको एक्सेप्ट करती है नहीं करती है जेल जाने के बाद, वो मैं देखूंगा, वो वो देखेगा। ये धमकियां बंद करो भाई, जेल भेज देंगे वो कर देंगे, वो भेज दो ना, करा दो रिपोर्ट, जिससे मर्जी करवा दो, जेल चले जाता। मतलब कि भाई सामने वाले के पास तो कुछ है ही नहीं, हमारे पास मुंह है, जुबान है, कैंची की तरह हम चलाएंगे। और हमने अगर कर, बोल दिया कुछ स्ट्रीम पे, फिर तुम्हारे कांड बोल दिए स्ट्रीम पे, फिर तुम्हारी पर्सनल लाइफ के कांड बोल दिए स्ट्रीम पे, फिर तुमने किन किन को क्या क्या टेक्स्ट किए वो बोल दिया, फिर ये मत सोचो कि तुम अंदर खाते कुछ कर जाते हो अपने खास खास दोस्तों में, वो तुम्हारे तक ही रहती है बात, हमको भी पहुंचती है बात, ठीक है। तो इररिलेवेंट लोगों को तो बात ही मत करो।